हेलो एब्रिवान मैं हूँ शिवानी और आप देख रहे हैं केर वित मोधिकेर आज की वीडियो में आप लोगों को एक बहुत इंपोर्टन अपडेट देने वाली हूँ जो की रिलेटेड है पीवी और बीवी से अगर आपके concept बिलकुल clear है कि MRP, DP और बीवी क्या होता है तब आप इस वीडियो को ज़रूर देखें लेकिन अगर आपको अभी भी confusion है कि MRP, DP और बीवी और अब ये नया पीवी क्या होता है तब आप मेरे previous वीडियो को देखें मैं लिंक कर दूँगी स्क्रीम पर और description में भी तो ज़रूर उस वीडियो को आप चेक कर लीजे जहां पर आपके basics clear हो जाएंगे तो आज की वीडियो में मैं आपको update देने वाली हूँ जहां पर PV की values जो है वो change हो गई है यहां पर आप गौर कीजिए क्योंकि बहुत सारे लोग इस वक्त पैनेक हो चुके हैं कि plan change हो गया है modi care का plan change हो गया तो ऐसा बिलकुल भी नहीं है plan में कोई changes नहीं है जतने भी changes है वो सिर्फ values के अंदर आए हैं और एक बहुत ही छोटा सा change है तो वो मैं आप लोगों को पता देती हूँ अब तक क्या हुआ करता था एक PV की value हुआ करती थी 25 BV लेकिन अब वो ही एक PV की value हुआ करेगी 27 BV तो इस value के change होने से plan के अंदर जतनी भी values थी आपका हर level जो अब होना था उसके जितनी values थी वो बढ़ गई है अब तक हम हमारे PV को multiply करते थे 25 से अब हम उसे multiply करेंगे 27 से जिससे कि हमारे जो targets हैं वो हमारे आगे विल्कुल clear हो जाएंगे कि हमें कितने points बनाना है एक level अब जाने के लिए तो चलिए example के तो और पर इस chart को देख लेते हैं जैसे जैसे मैं बोलते ही जा रही हैं आप इस chart को read करते रहे हैं तब आपके सारे conclusions यहां पर clear हो जाएंगे तो सबसे पहले बात कर लेते हैं कि यह कब से effective होगा तो यह जो नया rule है यह effective होगा 1st September से 1st September 2019 से यह नया rule applicable होगा और 31st August तक इसमें कोई changes नहीं आएंगे तो इसलिए इस चीज़ को अभी समझना बहुत जादा ज़रूरी है तो पहले कि जो values हुआ करती थी वो होती थी 1PV was equal to 25 BVs जो की अब change होकर हो चुका है 1PV is equal to 27 BVs तो जो multiplication values का हम 25 से किया करते थे अभी वो हम 27 से किया करेंगे तो अगर हम consultant level को देखें तो consultant level पर हमें चाहिए होते थे minimum 25 BVs और वहाँ से लेकर जो range होती थी वो होती थी 7,524 BVs तक अगर आपके इस range के अंदर BVs होते हैं तब आप कहलाए जाते हैं consultant आपका level होता है consultant level और आप 7% cashback के लिए eligible होते हैं ये rule जो रहेगा ये रहेगा 31 अगर्स तक 1st September से जो नया rule आजाएगा वहाँ पर values किस तरह से हो जाएंगी आप देखिए consultant level पर 7% eligibility के लिए आपके minimum BVs होने चाहिए 27 और उसकी range होगी 8,126 BVs तक जैसे ही आप एक level अप कर लेंगे तो अभी जो 1st September से रूल होगा वह होगा 8,127 से लेकर शुरू होगा आपका अगला level जो की है senior consultant level जहां पर आप 10% cashback के लिए eligible रहेंगे तो वह जो range होगी वह होगी 8,127 से लेकर 32,426 BVs की range रहेगी जो की पहले हुआ करती थी 7,525 से लेकर 30,024 BVs उसके बाद हम सभी का dream level है वो है director level तो director level पर पहले हमें चाहिए होते थे 1,50,025 BVs जो बढ़कर अब हो गए हैं 1,62,027 BVs तो director level पर आने के बाद आप eligible हो जाते हैं 22% की cashback के लिए तो एक चीज़ यहाँ पर आप guard कीजिए कि जितने भी values यहाँ पर change हुई है वो सिर्फ BV की change हुई है BVs में यहाँ पर कोई change नहीं है consultant level पर पहले भी 1 से लेकर 300 BVs होना चाहिए और अब जो नया rule आ रहा है उसके अंदर भी same है कि 1 से लेकर 300 उसके बाद अगर level बढ़ जाता है तो 301 PVs से लेकर 1200 senior consultant level के लिए वो भी same है तो PVs में यहाँ पर कोई change नहीं है जितना change है वो सिर्फ BVs में आया है तो अब तक जो multiplication हुआ करता था वो 25 से हुआ करता था 1 सेप्टेंबर 2019 से यह जो multiplication है values का वो हुआ करेगा 27 से सो जितने भी लोग UDAN program की तयारी करें है उनकी basic requirements वो ही रहेंगी जो अब तक थी सिर्फ जो changes आएंगे वो BVs में आएंगे BV की जो values हैं उनके अंदर सारी changes आएंगे So I hope कि यह video आप लोगो पसंद आया होगा अगर आया है तो वीडियो को like कर दीजिए share तो जरूर कर दीजिए comment करके मुझे बताइए कि आपको videos कैसे लग रहे हैं एक like आपका मुझे बता देता है कि हाँ videos पसंद आ रहे हैं और मुझे बहुत जादा motivation मिलता है आगे काम करने के लिए और चैनल को सब्सक्राइब किये बिना तो बिल्कुल भी ना जाएं क्योंकि इस चैनल पर आपको मिलती हैं बहुत सारी informative videos, वोधी केर से related products की हो या plans की हो या फिर नएने updates हो, नएने offers हो सब कुछ मिलेगा आपको इस चैनल पर तो subscribe किये बिना बिल्कुल भी ना जाएं comment करके मुझे बताईए आगे आप किस तरह के videos देखना चाहते हैं और नए products लेने के लिए या products की जानकारी के लिए products पर discounts के लिए आप call या message कर सकते हैं दिये वे number पर number पर आप call या message कर दीजे इसका reward आपके पास convenience के according आजाएगा और अगर आप already जुडे हुए हैं तो कोशिश कीजिए कि आप अपने appliance से ही बात कीजिए सारे confusions आपके वहाँ से दूर होंगे मेरी videos के थूर दूर होंगे इस number पर आप तभी contact करें जब आप नई हैं जुड़ना चाते हैं products ही जानकारी लेना चाते हैं उस case में तो I hope कि ये video आपके लिए helpful रहा होगा तो चलिए आज की video के लिए इतना ही मैं आप से मिलूँगी next video में Bye Bye